पत्र लेखन पत्र लेखन पत्र संचार का महत्वपूर्ण साधन है। हम पत्र के द्वारा अपने विचारों का आदान प्रदान कर सकते हैं। पत्र, खत लिखना एक कला है। जब हम किसी व्यक्ति से मिल नहीं पाते, तब पत्र लिखकर उस व्यक्ति से परोक्ष रूप से मिल लेते हैं। इसलिए पत्र लेखन हमारी उस व्यक्ति से आधी मुलाकात है। पत्र के प्राय दो प्रकार होते हैं। एक, औपचारिक, कार्यालयीन पत्र। दो, अनौपचारिक, घरेलू। कार्यालयीन पत्र अत्यंत संक्षिप्त रूप में केवल महत्वपूर्ण बातों की ओर संकेत करके लिखा जाता है। इसमें आवेदन पत्र भी आते हैं। घरेलू पत्र अपने परिवार से संबंधित लोगों या मित्रों को संबंधित करके लिखे जाते हैं। इसमें लिखने वाले अपने मन की भावनाओं को प्रकट करते हैं, इसलिए घरेलू पत्र कार्यालय पत्र की अपेक्षा विस्तृत होते हैं। पत्र लेखन के लिए ध्यान में रखने योग्य बातें। एक, पत्र में सबसे पहले दिनांक ऊपर बाईं ओर लिखा जाता है, जिस दिन आप पत्र लिख रहे हैं, उसी दिन का दिनांक लिखना चाहिए। इसमें दिनांक, महीने का पूरा नाम और वर्ष लिखना चाहिए। दो, उचित संबोधन। दिनांक वाली पंक्ति के नीचे वाली पंक्ति में बाईं ओर हाशिए के पास लिखा जाता है। संबोधन के नीचे वाली दूसरी पंक्ति में उपर्युक्त अभिवादन लिखना चाहिए, जैसे आशीर्वाद, सादर प्रणाम, सप्रेम नमस्कार, सविनय प्रणाम, शुभाशीष, सस्नेह नमस्कार, नमस्ते आदि। इसमें यह याद रखना चाहिए कि बड़ों को आदर एवं सम्मान सूचक अभिवादन एवं अपने से छोटों को आशीर्वाद या शुभाशीष लिखना चाहिए। तीन, पत्र के मध्य भाग में दिए हुए या पूछे हुए विषय के संबंध में विचार स्पष्ट रूप लिखना चाहिए। चार, पत्र के अंत में दाहिने कोने में संबंध के अनुसार आपका शुभेच्छु, शुभाकांक्षी, हितैषी, आज्ञाकारी शिष्य, विद्यार्थी, छात्र, भवदीय आदि लिखा जाता है। लड़कियाँ आपकी शुभेच्छिका, शुभकांक्षिणी, हितैषिणी, आज्ञाकारिणी, शिष्या, विद्यार्थिनी, छात्रा और भवदीया लिखती हैं। पाँच, पत्र में अपने से बड़ों के लिए आप, मित्र या समान उम्र वालों के लिए तुम और उम्र से छोटों के लिए भी तुम का प्रयोग किया जाता है। तू का प्रयोग अनुचित है। विशेष सूचना, पत्र में सर्वत्र एक ही प्रकार के सर्वनाम का उपयोग करना चाहिए। आप और तुम का एक साथ उपयोग करना अक्षम्य दोष है। छह, पत्र के अंत में बाईं ओर पत्र के भेजने वाले के हस्ताक्षर, नाम व पता लिखना चाहिए।
सात, पत्र के नए प्रारूप के अनुसार अंत में ईमेल आईडी लिखना आवश्यक है। पत्र लेखन का नमूना। निम्नलिखित जानकारी का उपयोग करके पत्र तैयार करें। एक, अरविंद सिंह, आशा सिंह, दस हिमाचल निवास, सरस्वती विद्यालय, सावरकर मार्ग, रायपुर। प्रधान अध्यापक को बीमारी के कारण आठ दिन के अवकाश के लिए प्रार्थना पत्र। 10 अप्रैल 2018 सेवा में श्री प्रधान अध्यापक जी, सरस्वती विद्यालय, सावरकर मार्ग, रायपुर। विषय, आठ दिनों की छुट्टी मांगने हेतु प्रार्थना पत्र। आदरणीय महोदय, नम्र निवेदन है कि कल से अचानक मुझे ज्वर आ गया है। डॉक्टरी परीक्षण के बाद यह मालूम हुआ है कि मलेरिया है। डॉक्टर की सलाह के अनुसार मुझे एक सप्ताह तक आराम की ज़रूरत है। अतः आपसे आग्रह है कि आप मुझे दिनांक 10 अगस्त से 18 अगस्त तक की छुट्टी देने की कृपा करें। मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ कि स्कूल में अनुपस्थित रहने से पढ़ाई का जो भी नुकसान हुआ है, उसे मैं स्वस्थ होते ही शीघ्र पूरा कर लूँगा। कष्ट के लिए क्षमा चाहता हूँ। आपका आज्ञाकारी शिष्य अरविंद सिंह। कक्षा दसवीं ब, उपस्थित क्रमांक चौदह। पता दस हिमाचल निवास, सरस्वती विद्यालय, सावरकर मार्ग, Raipur. Email ID Arvind dot S at the rate Gmail dot com. तो इस प्रकार आज हमने विराम चिन्हों का अभ्यास किया।